हेलो फ्रेंड्स मेरी यूटूब चैनल स्पाइसी इंडिन रेस्पीज में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम आपको बिल्कुल बिंगो इस्टाइल क्रिस्पी मसालेदार चिप्स बनाना सिखाएंगे तो दोस्तों मेरी वीडियो लाश्ट तक जरूर देखें और मेरी वी जिसे में बड़े बड़े टुकडों में काट लिया है चार से पांच लैसन लिये है और आधी चमत जीरा लिया है तो अब हम इन सभी चीजों को पीछ लेते हैं तो अब हम एक बरतन में देड़ ग्लास पानी डालेंगे और पानी को अच्छे से गरम हो जाने देंगे पानी गरम हो चुका है तो अब हम इसमें प्याज लैसन और जीरे का पेस्ट डालेंगे पानी में अच्छी तरके से मिला लेंगे अब हम चम्मच की हिसाब से आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे आधी चम्मच नमक डालेंगे और इन सबी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसे थोड़े चलाते हुए पका लेंगे पानी में उबाल आ चुका है तो अब हम इसमें चावल कार्टा डालेंगे चावल कार्टा हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसे मिक्स करते रहेंगे इसा अदो यह बुला तो इसमें थोड़ा सा पाने और डाल दीजेए अगर आपका ज्यादा mega diferen तो आप इसमें थोड़ा हम थोड़ा चावल कार्टा और डाल सकते हैं तो अब क्ल contestants में तो तो फोड़ा तेल दालेंगे और इसकी सबी साइडों ज्टा कर देंगे अर्ग कर देंगे औरॉट में निकाल लेंगे हमने इसे फेला देते हैं ताकि ठंडा हो जाए और हम हातों से अच्य तरिख्य से चूँ सके अ Peru यह देगे दोस्तों कि हालका फंडा हो चुका है तो अब हम हातों में थोड़ा तेल लगा कर इसको अच्छे से मस लेंगे इसको थोड़े दर इसी तरह मसलते हुए डो बना कर तयार कर देंगे हमने इसे अच्छे से मसल लिया है अब हम इसके गोले को लेंगे और उसको अपने हातों से गोल करेंगे उसके ऊपर ठोड़ा चावल का आटा लगाकर उसको चक्ले पर रखे बीलन से हम बेलेंगे दोस्तो चावल का आटा किनारे से बहुत फटता है इसलिए हम इसके ऊपर चावल के आटे का धुरन लगाएंगे और इससे फिर से बेलेंगे हमने इसे अच्छे से बेल लिया है तो अब हम इसके किनारे का जो फटा वो उसे पहली काट के निकाल देते हैं दोस्तों इसके किनारे का हम दूसरे में इस्तमाल कर लेंगे अब हम इसे काट लेते हैं आप अपनी इच्छा नियुसारी से बड़ा या छोटा काट सकते हैं दोस्तों आप इसे चाकू से भी काट सकते हैं अब हम इसे ट्रियंगल के सेफ में काट देंगे ये देखिए तो दोस्तों अब हम इसमें काटे की चम्मा से छेट कर लेंगे आप चाय तो छेट पहले भी कर सकते हैं या फिर बाद में भी कर सकते हैं इसी तरह हम सभी पीसेज में छेट कर लेंगे यह देखिए दोस्तों नहीं मैंने ज्यादा इसे मोटा बेला था और नहीं इसे मैंने ज्यादा पतला बेला था यह देखिए दोस्तों मैंने सभी पीसिस को अच्छी तरह के से कट लगा लिए हैं तो अब हम इन सभी को फ्राइ कर लेते हैं हम ने एक बरतन में तेल गरम कर लिया है तेल हमने ज्यादग गरम नहीं कर रहा है हमने हलका ही ग्रम रख़ा है तो अब हम इन चिपसी स्कुस्ट में डालेंगे एक साथ हम जपती हम ज्यादगे डालेंगे तो अब हम इने पल्टा लेते हैं यह देखिए दोस्तों इसमें हलका गोल्डन कलर आने लगा है इसी तरह पल्टाते हुए हम इने अच्छे से फ्राइ कर लेंगे तो यह अच्छे से फ्राइ हो चुके हैं और इसमें अच्छा कलर भी आ गया है तो अब हम इने निकाल लेते हैं यह देखिए दोस्तों इसमें कितना अच्छा कलर आ है कितने अच्छे से फ्राइ हुए है तो अब हम बाकियों को भी फ्राइ कर लेते हैं तो देखिये दोस्तों इसे बी तो आच्छा गोल्डन कलर आ गया है ये वी कितने अच्छंच से फ्राई हो गए हैं अब हम इने भी निकाल लेते हैं तो यह देखिए दोस्तों मैंने इन सभी चिप्सिस को अच्छे से फ्राइ कर लिया है तो अब हम इने थोड़ा मसालेदार बना देते हैं तो अब हम एक मिक्सिंग बाउल में एक पैकेट मैगी मसला डालेंगे अधी चमआच चाठ मसला डालेंगे एक चोते चमआच लाल मिर्स ओर डालेंगे और साद अनुसाल यह एक ओर नमक डालेंगे तो अब हम इसमें फ्राय किये हुए चिप्स डालेंगे और इसकी ऊपर से ढखकन बंद कर देंगे अब हम इसे सबी साइडों से अच्छी तरिके से घुमाते वे इसे मिला लेंगे अब हम इसे खोल के देख लेते हैं यह देखिए इसमें अच्छे से मसाला मिल चुका है यह देखिए अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं तो ये देखिए दोस्तो चावल के आटे का इतना स्वादिष्ट मसालेदार और क्रिस्पी नास्ता बन कर तयार है आप चाहो तो इससे चाए के साथ या फिर किसी भी सोस के साथ भी खा सकते हैं तो दोस्तों आप भी एक बार इतना स्वादिश्ट मसाले दार क्रिस्पी नास्ता ज़रूर ट्राइ करें तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नाए है तो मेरी लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपने चैनल को पहले से करें और सेर करें थैंक यू